हेलो फ्रेंग्स आज का हमारा ट्यॉपिक है काउंटिंग ओफ फिगर्स आज हमने जो एक्जाम्पल लेनी है उसमें हमने करना है काउंटिंग ओफ स्कुर्स और डिप्टेंगल्स अब सबसे पहले मैं चेक करूँगी कि मेरे पास कुश्चन कैसे गिवन है अब जैसे मेरे प यह चार यह चार और एक बड़े वाग़ पर अगर ऐसे देखा जाये तो यह भी तो एक स्कुयर है ऐसे भी है यह थोड़ा सा टाइम चिविंग हो गया अब आपको पहले चेक करना है कि ये कौन सा मेट्रिक्स है अब इसमे चेक करो 4 columns है और 4 ही rows है It means ये मेरा M into M का मेट्रिक्स है अगर सेम column हो और सेम rows हो तो आपनों इसको कैसे calculate करना है 1 का square, 2 का square, 3 का square, 4 का square इन सब को add कर देना है 1 का square 1, 2 का 4, 3 का 9, 4 का 16 914 30 इसका मेरा आंसर आ जाएगा कितने स्कोर्स है इसमें 30 अब ऐसे ही next figure लेते हैं next figure में मैंने चेक किया कि क्या ये m into m का matrix है 1 2 3 4 5 6 ये 6 हैं और ये कितने हैं 1 2 3 4 5 मेरे पास ये m into m का matrix नहीं है इस matrix को क्या बुल जाता है m into n मतलब मेरे पास rows है 5 और columns है 6 ठीक है अब इस case में हमने क्या करना है पहले इसको मैं m into m का बना लूगी मतलब यहां तक मेरा बन गया m into m 1 का square 2 का square 3 का square 4 का square 5 का square अब जैसे मैंने यहां तक addition किया था मेरे पास कितना आया था 30 5 का square 25 तो ये मेरा हो गया 55 ठीक है अब ये जो मेरे पास अलग है इनको मैंने number दे देना है 1 2 3 4 5 इन सबको add किया मेरे पास आ गया 15 अब मेरे पास इसमें कितने squares है 70 ठीक है चल अब next example लेते हैं करी दो गदे़ के सबकूद सुखिए मैं दोक सम्काट essent peppया है क्व कर चे हैं मैंने भुब आनल तोंटोंग से संब का सुऩद है उलस तोंगक Marketing देम कर चाभी मेरे कंद़ का चीक है अब ये दो examples है अब इस पे मुझसे पूछा गया कि बताओ कितने squares है अगर मैं ये ना लू तो मेरे पास 1, 2, 3, 4 प्लस एक बड़े वाला square कितने हो गए? 5 ऐसी अब छोटे वाला देखो 1, 2, 3, 4 फिर ये 5 तो कितने हो गए squares? 10 अब ऐसे ही मुझे इसमें देखना है अब इसमें मेरे पास 2 figures merge है पहले देखो M into M का matrix है 1, 2, 3, 4 ऐसे ही 1, 2, 3, 4 तो इसमें पहले मैंने किया 1 का square, 2 का square, 3 का square, 4 का square ये मेरे पास आगया 30 अब मेरे पास इसमें भी squares होंगे मैंने अभी calculate किया अगर ऐसा है तो 1, 2, 3, 4 प्लस एक बड़े वड़ा square कितने हो गए? 5 अब मेरे पास ऐसी 4 figures है तो 5 fours are 20 तो मेरा answer आगया 50 तो number of squares इसमें कितने हो गए? 50 चल, next example लेते हैं अब इस figure में हम करेंगे counting of rectangles अब इसमें मुझसे बुचा गया counting of rectangles अब देखो हम क्या गलती कर जाते हैं इन questions में? हम एक चीज़ बूल जाते हैं कि अगर कोई मेरा square है तो वो मेरा rectangle भी है पर अगर मेरा rectangle है तो वो मेरा square नहीं है तो इसमें हम squares count नहीं करते हैं हम simple rectangles count कर जाते हैं तो उससे हमारा answer गलत आजाता है तो हमें इस चीज़ का ध्यान देना है कि जो squares हैं वो भी count करने है rectangles में अब इस case में आपको क्या करना है आपने columns देख लेने कितने हैं 1, 2, 3 इनको add किया 6 ऐसे ही rows देख लो कितनी है 1, 2, इनको add किया 3 तो ये 6 को 3 से multiply किया मेरे पास कितने आगे rectangles 18 होप करती हूँ कि आपको ये समझ आगे होगा topic बाकि हम आज से ही आगे videos continue करते रहेंगे Thank you